नमस्ते दोस्तों, आज हम लोग देखेंगे NSDL के बारे में। हम लोग देखेंगे कि NSDL कब फाउंड हुआ था, ओपन मार्केट कौन सा है NSDL के लिए, कितना कंपनीज रजिस्टर्ड है, इन्वेस्टर अकाउंट्स कितना है, पार्टिसिपेंट्स कितना है, वैल्यू ऑफ सिक्योरिटीज़ कितना है, नंबर ऑफ सिक्योरिटीज़ कितना है, प्रमोटर्स, ये सब डिटेल्स हम लोग देखेंगे NSDL के बारे में। और लास्ट में हम लोग देखेंगे कि NSDL के लिए IPO कैसे फाइल करना है। ओके, तो NSDL को पता जानने के पहले हमें Stock Market का एक ओवरव्यू जानना बहुत ज़रूरी है, तभी हम लोगों को NSDL के बारे में ज़्यादा समझ में आएगा। तो ये एक फ्लो चार्ट है जो आप इधर देख रहे हैं, एक फ्लो चार्ट है इंडियन share market का। ओके, तो इधर हम हम लोगों को बहुत सारा ब्लू कलर्स और रेड कलर्स दिखाई देगा, और ये जो ब्लू कलर्स है सब Stock Market पार्टिसिपेंट्स है। जो Stock Market पार्टिसिपेंट वो है जो डायरेक्टली इन्वॉल्व होते हैं Stock Market से। तो पहले हम लोग देखते हैं इश्यूअर कौन होते हैं। तो मैं मैं इधर एक रफ आइडिया दे रहा हूँ आपको, बस आज का फोकस है NSDL। तो Stock Market का डिटेल आपको एक सेशन चाहिए तो आप कमेंट करके बताना। तो इधर इश्यूअर्स होते हैं, इश्यूअर्स आर वही कंपनी जो स्टॉक Stock Market में लिस्ट करते हैं अपना स्टॉक, Stock Market में बेचते हैं। ओके, तो वो स्टॉक जो Stock Market में लिस्ट किया होता है, तो Stock Market में मेनली हमें पता है NSE है, BSE है। तो जो स्टॉक Stock Market में लिस्ट हुआ किया होता है वो इन्वेस्टर को खरीदना होता है। जो इन्वेस्टर होते हैं वो है retail institution investors, high net individual, direct institutional investors और फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स। तो हमें अगर स्टॉक Stock Market से स्टॉक खरीदना है तो हम लोग डायरेक्टली खरीद नहीं सकता, हम लोग ब्रोकर के थ्रू जाना पड़ेगा। तो ब्रोकर कौन है? Full service and discount broker. जैसे हमारा zerodha है, अपस्टॉक्स है, ये सब डिस्काउंट ब्रोकर्स। और जो एच डी एफ सी का जो ब्रांच है जो demat account मेंटेन करता है, और आई सी आई सी बैंक का है, सब फुल सर्विस ब्रोकर्स है। तो हम लोग हम लोग इन्वेस्टर्स ब्रोकर्स के थ्रू Stock Market से वो स्टॉक खरीद लेते हैं जो कंपनी इशू किया है। ओके, अभी इधर अब आपको दो और ब्रांच दिखाई देगा, एक है क्लियरिंग हाउसेस। तो क्लियरिंग हाउसेस क्या होता है? क्लियरिंग हाउसेस आपको पता है, जैसे कि एक स्टॉक मैं खरीदेगा लॉन्ग टर्म के लिए तो टी प्लस टू डेज के बाद ही मैं वो सेल कर सकते हैं। तो टी प्लस टू डेज होगा वो मेरा अकाउंट में आने के लिए। तो ये पूरा जो क्लियरिंग एंड सेटलमेंट प्रोसेस है वो क्लियरिंग हाउसेस देखता है। Stock Market में जो भी क्लियरिंग एंड सेटलमेंट प्रोसेस होता है, T days, T plus one, T plus two days में जो भी होता है सब क्लियरिंग हाउसेस देखता है। तो उसके बाद आप लोग को इधर एक मेन बॉडी दिखाई देगा जो है डिपॉजिटरीज। डिपॉजिटरीज इंडिया में दो, दो है, जो है NSDL और CDSL। NSDL national stock exchange का डिपॉजिटरी है और CDSL Bombay stock exchange का डिपॉजिटरी है। ओके, तो डिपॉजिटरीज क्या होते हैं?
डिपॉजिटरीज वो इंस्टीट्यूशंस होते हैं जो होल्ड करता है हमारा सिक्योरिटीज। तो सिक्योरिटीज क्या होता है? सिक्योरिटीज वो होते हैं जैसे कि हमारा शेयर्स, म्यूचुअल म्यूचुअल फंड और बॉन्ड्स सब इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में सेव करते हैं डिपॉजिटरीज। जो हम लोग जब एक स्टॉक खरीदते हैं तो वो स्टॉक हमारा demat account में चला जाता है। ये demat account मेंटेन करता है डिपॉजिटरीज। तो आपको एक एग्जाम्पल बताएगा तो जैसे हमारा पैसा, हमारा money के लिए जैसे बैंक अकाउंट है, वैसा स्टॉक के लिए डिपॉजिटरीज है। तो ये डिपॉजिटरीज में क्या होते हैं, हमारा जो demat account होता है जहाँ पर हमारा शेयर सेव होते हैं। तो हम लोग आज जो बात करने बात करने वाले हैं NSDL, NSDL एक डिपॉजिटरी है। तो ये पूरा हम देखने के बाद आपको एक समझ में आया होगा कि डिपॉजिटरी क्या होते हैं और NSDL क्या होते हैं। और इधर आप देख सकते हैं सेबी, सेबी क्या करते हैं, सेबी पूरा मार्केट को रेगुलेट करते हैं, जैसे कि कुछ एबनॉर्मेलिटीज नहीं है मार्केट में, सब देखते हैं सेबी। ओके, तो एक और बार रिवाइज करते हैं इंडियन share market का जो फ्लो चार्ट है, ये इश्यूअर्स जो कंपनीज होते हैं, Stock Market जहाँ पर स्टॉक लिस्ट होते हैं, ब्रोकर्स जिसके थ्रू इन्वेस्टर्स खरीद सकते हैं, और क्लियरिंग हाउसेस जो क्लियरिंग एंड सेटलमेंट प्रोसेस का टेक केयर करते हैं, और डिपॉजिटरीज जहाँ पर हमारा स्टॉक सेव होते हैं इन इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट। ओके, तो पहले ज़माने में ये इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में सेव नहीं होता था, ये होता था in the form of certificates. तो वो सब चेंज होके अभी डिपॉजिटरीज आ गया, बहुत एडवांस हो गया, इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में सेव होते हैं। तो आप इस स्लाइड में देख सकते हैं ये पहले ज़माने में कैसे सर्टिफिकेट के रूप में जैसे कैसे शेयर को खरीदते थे और सेव होते थे। ये रिलायंस इंडस्ट्रीज का शेयर है सर्टिफिकेट रूप में, जो equity share each of rupees ten दिखाई दे रहे हैं। ओके, अभी हम लोग NSDL के बारे में डिटेल में देखेंगे। पहले हमने देखा था कि NSDL क्या है, शेयर इंडियन share market में किधर आता है ये डिपॉजिटरीज। तो अभी हमें पता चला कि NSDL डिपॉजिटरी है जहाँ पर हमारा जो demat account होते हैं। ओके, तो इधर हम हमने दो दो डिपॉजिटरीज देखा था, एक था NSDL और दूसरा था CDSL। अभी हम लोग डिटेल में देखेंगे, दोनों के बारे में कंपेयर करेंगे, क्योंकि CDSL ऑलरेडी लिस्टेड है मार्केट में, ऑलरेडी लिस्टेड है, जिसके बारे में हम लोग अभी देखेंगे। तो NSDL का फुल फॉर्म है नेशनल सिक्योरिटीज डिपॉजिटरीज लिमिटेड और CSDL का फुल फॉर्म है सेंट्रल डिपॉजिटरी सर्विसेज लिमिटेड। अभी NSDL फाउंड किया था 1996 में, CSDL फाउंड किया था 1999 में। तो पहले जो मार्केट में आया था वो है NSDL। अभी ऑपरेटिंग मार्केट NSDL के लिए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज है जो 1992 में फाउंड आउट किया था, और C D S C S D L के लिए बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज है जो 1875 में फाउंड आउट किया था। और आपको पता ही होगा कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में अराउंड 1600 कंपनीज रजिस्टर्ड है और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज में अराउंड 5000 कंपनीज रजिस्टर्ड है। अभी इन्वेस्टर्स अकाउंट देखते हैं, NSDL के पास कितना इन्वेस्टर अकाउंट है, तो अराउंड 20 मिलियन इन्वेस्टर अकाउंट है NSDL के पास और 27 मिलियन इन्वेस्टर अकाउंट है CSDL के पास। अभी डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स देखते हैं। डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स कौन होते हैं? जैसे आपको इस स्लाइड में दिखाया था ब्रोकर्स और जो है जो वही होते हैं डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स। तो नंबर ऑफ ब्रोकर्स जो रजिस्टर्ड है डिपॉजिटरीज में NSDL में, तो वही है number of depository participants. Okay, तो नंबर ऑफ डिपॉजिटरी पार्टिसिपेंट्स है 278 NSDL में, 591 है सी CDSL में। उसके बाद देखते हैं value of securities in demat custody. तो वैल्यू अब कंपेयर करेगा CDSL से तो ऑलमोस्ट 10 टाइम्स वैल्यू पड़ा है, 10 टाइम्स। इधर जो वैल्यू है CDSL में उसका 10 टाइम्स पड़ा है NSDL पे। अभी number of securities in demat account, number of securities भी आप देख सकते हो ऑलमोस्ट 5 टाइम्स। CDSL में जितना पड़ा उससे 5 टाइम्स है number of securities in demat account. अभी कंपनीज का देखेंगे NSDL में, NSDL में 32,285 रजिस्टर्ड कंपनीज है और CDSL में 15,662 लाइव कंपनीज है। तो ये जो लाइव कंपनीज, ये रजिस्टर्ड कंपनीज में बहुत सारा कंपनीज डीलिस्ट हुआ होगा, उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं है। तो ये अभी फ़िलहाल रजिस्टर्ड कंपनी ही है, रजिस्टर्ड कंपनी का काउंट ही है NSDL में। जो जो प्रमोटर्स है NSDL का, IDBI bank है, UTI bank है और बहुत सारा और प्रमोटर्स भी है। सो मेन प्रमोटर्स है IDBI और UTI। सो CDSL का प्रमोटर्स है HDFC, SBI, bank of India, bank of Baroda, ये ये सब है मेन इन्वेस्टर्स। ओके, तो जैसे हमने आपको बोला था कि CDSL already registered है Stock Market में, NSDL का IPO आने वाला है अभी। तो हम लोग देखेंगे CDSL का परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो CDSL जो रजिस्टर किया हुआ था वो है 263 रुपीज़ में। ये जो स्टार्टिंग पॉइंट है 263 रुपीज़ में रजिस्टर किया था जुलाई 2017 में, और अभी इसका प्राइस पड़ा है 499 रुपीज़, मतलब अराउंड नाइन्टी परसेंट रिटर्न दे दिया है जुलाई 2017 टू अभी जो मैं जब वीडियो शूट कर रहा हूँ ये है दिसंबर 2020। तो ये ऑलमोस्ट नॉन यूनिफॉर्म है, ऊपर नीचे चला गया है थोड़ा, पर ये जो कोरोना के बाद जो गया बहुत ऊपर गया, बहुत हाई रिटर्न दे दिया है। तो ये है CDSL का परफॉर्मेंस। तो आप लोग एस्यूम कर सकते हैं कि NSDL का परफॉर्मेंस कैसा होगा, उसका लिस्टिंग प्राइस कितना हो सकते हैं। और अभी हम लोग देखें, अभी ये सब देखने के बाद हम लोग देखेंगे कि ipo कैसे फाइल करते हैं zerodha में।
ओके, तो zerodha में ipo फाइल करने के लिए आपको जाना पड़ेगा Zerodha Kite के कंसोल ऐप में। कंसोल ऐप में जाने के बाद आपको पोर्टफोलियो में जाके ipo सेलेक्ट करना है। ipo सेलेक्ट करने के बाद इधर दिखाई देगा, जब इसका विंडो जब खुलेगा, NSDL का विंडो जब खुलेगा तो अब इधर दिखाई देगा। अभी फिलहाल खुला नहीं है, तो अभी बर्गर किंग का खुला है तो वो इधर दिखाई दे रहा है आपको। तो उसमें स्टार्ट डेट दिखाई देगा, एंड डेट दिखाई देगा, प्राइस रेंज दिखाई देगा और मिनिमम क्वांटिटीज भी दिखाई देगा और आप ऑर्डर को प्लेस कर सकते हैं इधर से। तो आपको इधर कट ऑफ सेलेक्ट करेगा तो जो प्राइस में वो लिस्टेड होगा वो उस प्राइस में मिल जाएगा, नहीं तो आपका जो प्राइस है वो प्राइस आप लिख सकते हैं इधर कट ऑफ को अनसेलेक्ट करके। और एक चीज़ है कि आपका यूपीआई अकाउंट लिंक्ड होना चाहिए इसका पेमेंट करने के लिए, तभी आप कर पेमेंट कर सकते हैं। अभी फ़िलहाल इधर लिस्टेड नहीं है, अभी बर्गर किंग का लिस्टेड है, इसलिए मैंने बर्गर किंग के बारे में इधर दिखाया है। सेम प्रोसेस फॉलो होता है हमारा NSDL के लिए भी। और आप इधर पूरा स्टेटस देख सकते हैं कि ऑफर कब स्टार्ट हुआ, कब एंड हुआ, अलॉटमेंट फाइनलाइजेशन कब हुआ, रिफंड इनिशिएशन कब हुआ, demat transfer, listing, mandate, end date सब दिखाई देगा आपको इधर से। तो ये है zerodha के कंसोल ऐप से ipo फाइल करने के लिए। ओके, तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।